हलो फ्रेंट्स वेलकम टू एज चैनल और नौल जो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में बात करने वाले फाइब बेस्ट लेर्णिंग एप्स फॉर कॉलेज शुरेंड्स फ्रेंड्स मैं आज आपको फाइब ऐसे बेस्ट लेर्णिंग एप्स के बारे में बताने जा रही तो आप डेफिनिटली जिस भी कॉलेज वर युनिवस्टी में पढ़ते हैं आप वहां के टॉपर बन सकते हैं फ्रेंट्स यह बेस्ट बनते हैं इनके अमेजन फीचर्स एंड टूल्स के वज़े से फ्रेंट्स आपके लिए मैंने इस वीडियो में एक ऐसा एप इंक्लूड किया है जिसमें आप स्कॉलर्शिप बिन कर सकते हैं सो फ्रेंट्स वीडियो को बिना स्कीप किये पूरा देखिएगा सो विदाउट वेस्टिंग एनिटाइम लेट्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं और उसके साथ हमें पहुत सारी चीजे भी करनी होती है इसके लिए हमें एक टाइम मैनेजिंग एप की जुरुवत होती है आप इस एप में किसी भी टास्क को जल्दी से एड़ कर सकते हैं आप इसमें एड़ सेट कर सकते हैं कि यह टॉपिक हमें इतने टाइम के अंदर कम्प्लीट करना है यू कन अल्सो एड़ेट थे स्पेसिविक सेड्यूल टुडेट में आपको एक ऐसा टूल्स एंड फीचर्स मिलते हैं जिसमें आप अपनी एक्टिविटीज को ट्रैक कर सकते हैं कि आपने जो टाइम टेवल पर सेड्यूल बनाया है वो ठंग से पूरा हो पहुपा रहा है या फिर आपका परदर्शन और से उपर है या नीचे है वैसे तो टूडेट एक कॉलेज इस्ट्रेंड के लिए बहुत अच्छा एप है बट इसको काफी इंफ्लॉइट्स एंड वर्कस भी यूज करते हैं अगर आप अपने स्टड़ी के साथ कुछ और क स्कॉलिश लाउफ मैं हमें सबसे जियादा चिन्ता होती है अपनी 75 परष Map कलास पूरीोह चुकी और पितना अच्छा होता ना अगर हमें पता होता कि हमारे 75 परस seulement अपन अदने करने में कला सब करने हैं या फिर इस तक हमारी 75 परेमने माें जोन हमें betiss and सबसे पहले आपको इसमें अपने अपने सेट कर लेना है कि आपको जितनी भी अपने पर्टिकुलर सेमिस्टर में जितनी भी सब्जेक्ट है उनको इसमें सेट कर लेना है जैसे मैंने अभी इसमें मैसे कि अप को इन्पूट किया है आप इसमें जो भी आपके प्रटिकुलर सब्जेक्ट आप उसको इसमें एड कर लीजिए और डीली आपको इसमें यह कि अपने क्लास अटेंड करी जैसे मैंने भी मैश्ट की क्लास अटेंड करी तो मैं मैस लगा दूगी और सी लाइप की क्लास अटेंड नहीं करी तो सी लैक बर रॉंक टिक लगा दूंगी तो गैस इससे होगा क्या यह आपको अपको अपनी ओवरल अटेंडेंस को कंक्लूट करके आपको सो कर देगा सो फ्रेंड्स यह एप्लिकेशन आपके 75% अटेंडेंस को डेफिनिटली मैंटेन करता है एंड फ्रेंड्स यूजड एप्लिकेशन इससे आपके कभी भी कॉलेज अटेंडेंस में गड़बडी नहीं होगी सो फ्रेंड्स अब चलते हैं अपने थर्ड एप की तरफ और थर्ड एप है गुड़वल कॉम्यूनिटी फॉर स्टुरेंट्स एंड फ्रॉफेशनल्स गुड़वल एप आपको कनेक्ट करता है टॉप फाइप जॉब्स, ग्रेंड्स एंड स्कॉलर्शिफ से आप गुड़वल एप में वन मिलियन फ्रेंट्स स्टुरेंट्स, टीचर, प्रॉफेशर्स, एंड इंटेलिजेंट्स परसन के साथ जुड़ जाते हैं अगर आपको किसी भी कुश्चिन का आंसर चाहिए होता है तो यहां आपको बहतर से बहतर आंसर मिल जाते हैं यहां आप अपना इंट्रेस्ट सेयर कर सकते हैं आप अपने अपॉर्चिनिटी को डिस्कवर कर सकते हैं इस एप्लिकेशन में आपको जॉब्स एंड इंटर्सिप के भी ओप्सन देखने को मिलते हैं इस एप्लिकेशन के जरीए आप कुछ नया सीखोगे और आपको इंकम करने के नए नए प्लेटफॉर्म के बारे में पता चलेगा यही एप है जिसके बारे में आपको मैंने फर्स्ट में बताया था कि मैं आपको कोई इसकॉलर्सिप देने वाला एप बताऊंगी सो गाइस आप यहां पर स्कॉलर्सिप बिन कर सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं कि इस एप्लिकेशन के दवारा हम स्कॉलर्सिप कैसे पा सके तो आप मुझे कमें सेक्शन है बताइए इसके लिए मैं अलग से वीडियो ला दूंगी और अगर आपको जल्दी चाहिए तो आप यूटूब पर सर्च किजेगा आपको महां पर भी बहुस नारे वीडियो मिल जाएंगी I think friends this is very good application for college student what do you think will you tell me in the comment section So आप इस application को यूज कीजिए और अपने friends के साथ जदे-जदे share कीजिए So now we are going to talking about second application and second application is google key notes and list Friends काफी बारी हमारे साथ ऐसा होता है कि हम कोई topics पढ़ते हैं इसको याद करते हैं कुछ दिनों बाद हम उसको भूल जाते हैं और फिर बाद में टॉटॉलने लगते हैं कि यह topic हमने कहां पढ़ा था किस चैप्टर में बाद था और काफी बारी हमें अपने books के language समझ में नहीं आती तो हमें notes से ही होते हैं इसका best feature यह है अगर आप इसमें अपनी कोई idea अपनी family और friends के साथ share करना चाते हैं तो वो भी आप इसमें share कर सकते हैं यह group learning के लिए एक बहुत ही ज्यादा famous app है ज्यादा तर बच्चे से college में group learning के लिए इस्तमाल करते हैं आप इसमें अपनी classmate को join कर सकते हैं ज्याइन करा सकते हैं आप जितने भी लोगों को इसमें add करना चाहें उतने लोगों को आप इसमें add कर सकते हैं उनके साथ आपस में नोट्स सेयर कर सकते हैं उनके नोट्स आप देख सकते हैं आपके नोट्स वो देख सकते हैं इस एप को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर से सेयर कीज़ेगा और आई प्रॉमिस इससे आपके स्टडी में बहुत ज्यादा आसानी हो जाएगी इससे आपक सरीके से नोर्स बना सकते हैं जोसको अच्री से डिजाइन कर सकते हैं नोट्स में रिमेंबल लगा सकते हैं कि आपको ये वाला टॉपिक इतने टाइम प्रेंट इसमें और अपने साथ और लोगों को भी याद कराना है तो आप इसमें उन लोगों को एड़ करा के सिंपली उसमें रिमेंबर लगा सकते हैं जब वो इवेंट होगा आपको और उन सब लोगों को एक साथ मैसेज चले जाएगा सो फ्रेंड्स यह तो थी हमारी सेगेंड अब बात करते हैं अपनी वर्स्ट एप्लिकेशन के बारी में सो फर्स्ट एप्लिकेशन है विकीपीडिया अगर आपने गूगल पर कोई टॉपिक सर्च किया हो तो आपने देखा होगा कि सबसे पहले जो वेबसाइट खुलती है व मैं आपको बता दू विकीपीडिया वर्ड का नंबर वन लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है यहां आपको दुनिया की लगबख सभी चीज़ों के जानकारी मिल जाती है जिस परकार विकीपीडिया की वेबसाइट है उसी परकार यह ऑफिसल एप्लिकेशन भी है इस इस वेरी यूशफूल तो अल टाइप सब एजुकेशन विकीपीडिया एक ऐसा एप्लिकेशन है जिसमें आप अपने आर्टिकल से अंसर सेयर कर सकते हैं जोकि विकीपीडिया एक समू है जो आप और हम जैसे लोगों से मिलकर बना हुआ है अगर आप अपना लिखा विकीपीडिया पर पोस्ट करते हैं तो अगला बंदा उसे आके एडिट कर सकता है या उसमें कुछ नया वर्ड जोड सकता है वर्ड के बैस्ट टीजर्स प्रॉफेसर एंड इंटलिजेंट परसंड विकीपीडिया पर अपनी न्यू इन्वेलेंस को सेयर करते हैं अपनी एप को जरूर से इस्तिमाल कीजीगा त्यूंकि अगर आपको कोई भी टॉपिक सर्च करना है इसके लिए आप वो गूगल पर जाके कोई भी वेबसाइट को सर्च नहीं करना पोड़ेगा तो फ्रेंट्स यह थे 5 बेस्ट लर्निंग एप जो कॉलिज का आपको डॉपर ब तरिएगा कि आपको कौशी अप्लिकेशन आपको बैस लगी थैंक्स पर वाचिंग गाइस बाबाई